Delhi Congress को अब नया झटका क्या लगा है और क्या आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के गठबंधन के बाद कांग्रेस में अब अरविंदर सिंह लवली का अगला कदम क्या होने जा रहा है? इन सवालों के जवाब देखने के लिए आपको ये वीडियो अंत तक देखना होगा। और अगर आपने News18 India का डिजिटल यानी कि यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से उसे सब्सक्राइब कीजिए। लेकिन इस बीच दिल्ली कांग्रेस को लेकर यही सबसे बड़ी खबर है कि दिल्ली कांग्रेस को एक और बड़ा झटका लगा है। दो से तीन दिन पहले आपने देखा ही है कि अरविंदर सिंह लवली को आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के बीच जो दिल्ली में गठबंधन हुआ है वो डील लवली नहीं लगी और उन्होंने अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया। अब उनका आरोप सीधे तौर पर यही था कि आम आदमी पार्टी और कांग्रेस का जो गठबंधन हुआ है दिल्ली में वो उनको मंजूर नहीं है। जो सीटें कांग्रेस के खाते में आई हैं वो भी उन्हें नामंजूर है और यही वजह है आ, कि उनकी तरफ से ये इस्तीफे की पेशकश की गई है। हालांकि उन्होंने पार्टी की सदस्यता नहीं छोड़ी है। लेकिन अब दिल्ली कांग्रेस को दो बड़े और झटके लगे हैं। दो पूर्व विधायकों ने आ, कांग्रेस पार्टी से इस्तीफा दे दिया है। अब ये कहा जा रहा है कि खेमेबंदी यहां पर हो रही है। इस डील के बाद जो आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के बीच हुई है, इस डील के बाद अब दो खेमेबंदी हो रही है। पहली खेमेबंदी ये है कि अरविंदर सिंह लवली का एक खेमा हो गया है और दूसरा खेमा वो हो गया है जो इसकी पैरवी कर रहा है कि अरविंदर सिंह लवली को अब पार्टी से ही निष्कासित कर देना चाहिए। अब जो दो पूर्व विधायक है उनके नाम है नसीब सिंह और नीरज बसोया। इन दोनों ने कांग्रेस की दिल्ली इकाई के जो अरविंदर सिंह लवली है उनके इस्तीफे देने के बाद अब प्राथमिक सदस्यता से यानी कि कांग्रेस पार्टी की प्राथमिक सदस्यता से भी इस्तीफा दे दिया है। यानी कि ये दूसरा बड़ा झटका जो दिल्ली कांग्रेस को लगता हुआ यहां पर नजर आ रहा है। हालांकि साफ तौर पर जिस तरीके से गठबंधन को लेकर यहां पर रार जो है वो दिल्ली कांग्रेस में ही नजर आ रही है, इसमें आम आदमी पार्टी की तरफ से जो प्रतिक्रिया सामने आई है वो हैरान कर देने वाली है, क्योंकि आपने देखा ही होगा कि हालिया दिनों में किस तरीके से संजय सिंह की तरफ से बाकायदा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। उनकी तरफ से साफ शब्दों में ये कहा गया कि जो निर्णायक भूमिका है, जो सूत्रधार थे आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के बीच में इस गठबंधन के जो सूत्र थे वो अरविंदर सिंह लवली ही थे। उनकी तरफ से बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के बाद अरविंदर सिंह लवली को धन्यवाद भी कहा गया। हालांकि उसके बाद अरविंदर सिंह लवली की तरफ से प्रतिक्रिया भी सामने आई। उनकी तरफ से कहा गया कि जब गठबंधन बन रहा था या गठबंधन का सूत्र बन रहा था तो संजय सिंह तो जेल में थे और संजय सिंह पर उनकी तरफ से आरोप लगाए गए कि शायद वो जेल से जब से बाहर आए हैं उसके बाद से वो सदमे में है, इसी इसीलिए वो इस तरीके की बातें कर रहे हैं। अब एक एंगल ये भी निकल कर आ रहा है कि ये जो पूरा ड्रामा रचा जा रहा है अरविंदर सिंह लवली की तरफ से, जो उन्हें ये डील अब लवली नहीं लग रही है, शायद ये संकेत मिल रहे हैं कि वो बीजेपी में शामिल हो सकते हैं। हालांकि अरविंदर सिंह लवली की तरफ से साफ तौर पर ये कह दिया गया है कि वो तो कांग्रेस में ही रहने वाले हैं, उन्होंने प्राथमिक सदस्यता से तो इस्तीफा दिया नहीं है, अध्यक्ष पद से दिया है। और जब भी गठबंधन की मीटिंग्स हुई हैं दिल्ली और कांग्रेस की गठबंधन की सीटों को लेकर, तब तब वो अध्यक्ष पद पर तैनात ही नहीं थे दिल्ली में। तो उनकी तरफ से साफ तौर पर कहा जा रहा है कि गठबंधन से उन्हें दिक्कत जरूर है, क्योंकि आपने देखा कि किस तरीके से कन्हैया लाल, कन्हैया कुमार और उदित राज, इन दोनों को बार बार ये कहा जा रहा है कि दोनों बाहरी कैंडिडेट्स हैं और यही वजह है कि अरविंदर सिंह लवली को शायद ये दोनों ही पसंद नहीं आ रहे हैं। और विरोध ना सिर्फ अरविंदर सिंह लवली कांग्रेस में कर रहे हैं, लेकिन कांग्रेस के तमाम कार्यकर्ता उदित राज और कन्हैया कुमार को लेकर विरोध जता रहे हैं, उनकी टिकट को लेकर। बाकायदा आपने देखा भी होगा हाल दिनों में जब एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी, उसमें भी आपने देखा कि कार्यकर्ताओं के बीच में आपस में किस तरीके से बहसबाजी इनके नामों को लेकर हुई है। अब इन सब के बीच कांग्रेस इस संकट से जूझ रही है। एक तरफ तो देखिए आप किस तरीके से लोकसभा के चुनाव हो रहे हैं और ऐसे में दिल्ली में अब वोटिंग भी होने वाली है, और बीच में ये जो संकट अब दिल्ली इकाई में गहराता हुआ नजर आ रहा है, इसके बाद कांग्रेस की हालत दिल्ली में क्या होगी, या वोटिंग के दिन कहीं ना कहीं इसका असर जो है वो वोटों पर पड़ता हुआ नजर आ सकता है, क्योंकि आपने देखा है चार और तीन का फॉर्मूला जो यहाँ पर दिल्ली और आम आदमी पार्टी के बीच में हुआ है। और जो दो विधायक हैं, पूर्व विधायक और अरविंदर सिंह लवली है, इनकी तरफ से साफ तौर पर कहा गया है कि ये गठबंधन से खुश नहीं है, जो सीटें कांग्रेस को मिली हैं उससे खुश नहीं है। तो अब इसका असर कांग्रेस पर या वोटों पर कितना होगा ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा, लेकिन फिलहाल कांग्रेस में ऑल इज नॉट वेल.